शेहर के एक्स डिप्टी कमिशनर डिश्री डीडी गौतम जी उनके परिवार की तारे इसके साथ जुड़ी हुई है प्रेंट्स को लोने दिखा के वहाँ का नक्षा पास करा लिया मिस रिपर्जेंटेशन अप्रेट्स तो इन्होंने करा है साथ गार इसलिए जी कि उसमें मिस रिपर्जेंटेशन बहुत भारी कर रखी है शुरीता गौतम की जो रेंटीड रिजिस्टर करी गई है उसके अंदर जो एड्रस दिया गया है वो दिया गया है सौ मत्रा नगरी पर इबातमी सीगर आएसन गरें तो अपर इस वह सब uh di mcqdmav ri मैं तो कहता हो आप कर लेड़ाए आप निजो है अप सौंसी अब कर लिए रहु है सद्साब आःसन फॉख कि यह बातमी सीदर है अब कर लेगार को слыш hypothesis के लिए कमिशनर चाहब कहते हैं कि एक्षियन के पास जाओ जैसा कि उन्होंने बताया मुझे रेंट उसमें आठेग के माध्यम से कि इसका कोई नक्षा स्विक्रित नहीं है एक्षियन सीरे से खारीज गर देते हैं उनका कहना है कि एमी के पास चार्ज है या बिल्डिंग इंस्पेक्टर के पास चार्ज है आप टभी कमिश्णर उस से कारवाई नि करता है नगार निगम क्मिश्णर करता और मुझे लिकेत में डेते हैं इकलार्थिश नीन को कोई अनुशी नहीं है यहां तो कमिशनर साहब को नहीं पता आर्ट यही के माध्रम से बात हो रही है सारी सारी उन्होंने ही इंफॉर्मेशन दी है जिसकी दॉर्स मैंने 17 सीय मिंटो लगाई है कोई लीगल बार ऐसा नहीं है और यह कारवाही अब तक हो जानी चाहिए थी यह कियो नहीं हो रही जयां जो इसके पीछे अगर कुछ लगता है तो एक नैकसस ही लगता है और पैटरनेज लगती है तो क्या अधिकारी क्या बोलते हैं अधिकारी तो शुच say और अधिकारी いや किले ही लिए II A एपयर नमस्कार एवन पंजाबी देख रहे सभी दर्शकों का मैं बहुत-बहुत स्वागत करते हूं मैं स्वरण जीत सिंग बावा एक बार फिर आपके समक्ष और जैसा कि हमारे दर्शक हमें बार-बार संपर्क कर रहे थे कि जगी सिटी सेंटर जो हर्याना में एक ओपन शॉपिंग मॉल है उससे संबंदित और क्या जानकारी समझ आई है और और क्या जानकारी आप लाने वाले हैं तो दर्शकों की मांग पर और साथ ही लोगों के बार-बार संपर्क साथने के बावजूद आज हम पूरण रूप से तथ्ये ले करके आए हैं जगी सिटी सेंटर से संबंदित आपको याद होगा 2014 में जब इस देश के परधान मंतरी शरी नरेंदर दा मोदर दास मोदी ने शपत ली थी तो उन्होंने बात की थी कि मैं भरष्टाचार मुक्त भारत जो है वो बना करके रहूँगा और भरष्टाचार की जड़ें जो हैं हिला दूँगा लेकिन बात करते हैं हर्याना परदेश में जगी सिटी सेंटर की जो ओपन शौपिंग मॉल बनाया गया और बात मैं करने जा रहा हूँ कि क्या ये शौपिंग मॉल लीगल और इलीगल है या जिसे हम कह सकते हैं कि इसका वैद निर्मान करवाया गया या वैद निर्मान और साथ ही हम ये जानने के लिए हमारे साथ आज अमबाला से अनूप राना जो की आटी आई एक्टिविस्ट है वो यहाँ पर मौजूद है और साथ ही उनके सरभ जीत सिंग जो एड़ोकेट है जो लीगल अडवाइजर है उन दोनों का मैं एवन पंजाबी के स्टूडियो पर बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ अनूप जी बहुत-बहुत स्वागत है सरभ जी आपका भी तो बात हम कर रहे हैं सबसे पहला मेरा सवाल जो कि हमारे दर्शकों ने हमें कमेंट बॉक्स में भी बहुत बार लिखा और साथ ही उन्होंने जानने का ये उन सब में कु तो सबसे पहला सवाल कि यह है लीगल है लीगल है और अगर यह लीगल है तो क्या कारण है और कौन-कौन इसमें समलित है क्योंकि बहुत से आला अधिकारियों के के नाम है ये टोटल इंलीकल हजी इसकी कोई की कि इसका कोई is यसका बिल्डिंग प्लान नक्षा जालें कि गोतम परिवार कौन है और शहर के एक्स डिप्टी कमिशनर डिश्री डीडी गोतम जी उनके परिवार की तारे इसके साथ जुड़ी हुई है इनको एक दुकान इनकी है एक इनकी वाइफ सुनीता गोतम के नाम से है दुकान नमबर 30 और 31 के मालिक हैं दोनों जिनका कोई नक्षा नहीं है कोई CLU नहीं है दोनों आप की नहीं नहीं दुकान मरजें दोके स्मय उनके जो जब रेंटीड रेजिस्टर करी गई तो उनके भाई श्री टीका राम गौतम जी थे नेव तसीलदार जिन्हों रेंटीड रेजिस्टर करी काग्जों की गोल माल तो तभी से हो रहा था जब बीच में कुछ कागज जब ज्यादा मिलने शुरू हो गए आर्टी के द्वारा तो इन्होंने अपने बतीजे को शिरी टीका राम गौतम जी के बेटा जो अभिनव गौतम है जो कि इन दुकानों के साथ इसका भी रेंटीड हो रखी हार्दीप सिंग्जगी के साथ 551 नंबर रेंटीड नंबर है वाई दोजार अठारा उन्नी के रिजिस्टर है आप कभी कोई भी चेक कर सकता है जाके रेंटीड उसमें श्री अभिनव गौतम जी और श्री वैभव गौतम जी दोनों भाईयों ने पांस दुकान ने लीज जीड पर ले रखी है अभिनव गौतम की आपने बावत की वह मुझूदा इस समय नाइब तसीलदार है और अभ जो है जब से ये नज दा लगे है तब से उनके ताया जी यह चाच्छाय जो बी एंके इस डी गौतम जीरों के पार्ट्र बन गए है घृच्जी अगोतम जी वह तो चीफ मिश्टर लगे है तो कहने का मतलब है यह सबसे बड़ी बात आपने बताई संदर्भ में कि है मुख्य मंत्री के OSD एक बतीजा और एक सपुत्र जो कि टीका राम गोतम के सपुत्र है अभिनव गोतम वो मुझूदा नइब तसीलदार है तो आप यह देख रहे हैं कि आपने देखा कि आठीए एक्टिविस्ट अनू प्राडा ने साफ तोर पर यह कह दिया और इसी से सुनीता गोतम जी की साथ सो दस नंबर और साथ सोड़ा नंबर आप कभी भी चैकर सकते हैं उसके फोटा लगी होती है फोटो किसकी लगी है शिरी टीका राम गोतम जी की लगी हुई है लेकिन अनू प्राणा जी मैं बताना चाहूंगा कि अगर नैप तसीलदार होगा तो उसकी फोटो लगेगी तो आप मतलब यह कैसे हमारे दर्शक भी जान पाएंगे कि कहां यहां बरिश्टा चारिया यूं कहें कि आप सी सांड़ गांट है सांड़ इसलिए जी कि उसमें मिस रिप्रेंटेशन बहुत भारी कर रखी है सिरी सुनीता गौतम की जो रेंटी रि या उसके बाद कोई घर की दिक्कत आई हो उन्होंने रेंट पर ले लिया हो तो कब रहे हैं यह तारे सीधी सीधी जुड़ रही है उसके साथ है एवन पंजाबी चैनल लाड होई मिस्टर डीडी गौतम दी गल बात तुसी सुन सकते हो हलो हाँ जी मिस्टर डीडी गौतम जी बोल रहे हो रटायर डी सी हाँ जी मैं बोल रहा हूं सर नमस्कार जी सर एवन पंजाबी चैनल दे हैड आफिस तो मैं गल कर रहे हैं सी सोमस होता हाँ जी सर थोड़ी इंफर्मेशन लेनी सी आप जी दे कोड़ों सर जगी सिटी सेंटर बारे गल बात करनी सी जित्थे तो अडियां दो शॉप्स ने शॉप नमबर ती हेलो हेलो दोस्तो मैं इते दसना चौना की मिस्टर डीडी गौतम जी ने जो की रटायर डीसी ने उना ना असी गलवात करनी कोशिश कर रहे सी लेकिन उना ने बिच्चों साड़ा फून एवन पंजाबी चैनल दा काट देता है जाकि असी पूछ रहे सेगे उना दे कोड़ों है जानन दी कोशिश कर रहे सी के जगी सीटी सेंटर दे बेच दो शॉप्स ने शॉप नमबर ती और एकत्ती जडी ओ मिस्टर डीडी गौतम जी दे नाम है और एकत्ती नमबर जो है उना दी वाइफ दे नाम है लेकन सवाल एक जम्मेबार औफीसर जिन जależने की पूरी जिडिड़ती जिम्मेबारियां नी वांगयान नों पता है कि नक्षा उते दा पास नहीं है का ना ही ओधने ना कियो अनौई से है ना ही इस तो सब्सक् blankets फे ना फेसे सब्याश करनी ए और इंत किलो बार दा सब्सक्री में को फोन कट दिता है तो आप लवजों में यह कहेंगे कि यह अवैद बना हुआ इलीगल है टोटल इलीगल है टोटल चलिए टोटल इलीगल है अगर बात हम अभी हमने आगाज किया कि क्या जगी सिटी सेंटर आवैद है या वैद है तो अनूप राणा जी ने दस्तावेज भी दिखाए और जैसा की मुहावरा है हराना में और हराना की लोग समझते हैं हाथ कंगन को वार्षा क्या और पढ़े लिखए को फार्षा क्या और ये प्रमान दे रहे हैं ये दस्तावेज कि वाके में कही न कहीं तार जुड़े हैं मेरा अगला सवाल क्योगी जैसे कि लीगल और इलीगल की बात कर रहे हैं तो आप बात आ जाती है नक्षे की क्योंकि देसी लहजे में ये समझना ये लोगों के लिए ये आम जंता के लिए भी समझना बहुत जरूरी ह कि क्या जगी सिटी सेंटर का नक्षा पास है और ऐसा क्या कारण है अनूप जी जैसा कि हम भी आप तो काफी समय से इस पर वरक आउट कर रहे हैं हमने इससे पहले दो तिन खबरे दिखाई है जगी सिटी सेंटर से संबंदित जानकारी हमने भी जूटाई और जितनी बार हम नंकी नगरनीगम में गहें उनके अधिकारियों से मिलने के लिए और सबसे पहले मेरा सबसे दूसरा सवाल आप इसे भी है और साथ ही ऐसा क्या निगरनीगम के के बात हो रही है सारी सारी उन्हों नहीं इंफर्मेशन दी है जिसकी बदालत मैंने 17 लगाई है स्टारा सी एम विंडो लगाई है आज भी पैंडिंग खड़ी है इन सीम विंडो में मैं एक बार अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा चलिए यह दस्तावे जो है आप एव नहीं थी जब उन्होंने पहली बार सत्ता संभाली थी दो सीयएम विंडो का आtका कर दिया क्या कारण है सर क्यों कर दिया मैंने इन से पूछा हर एक की कोई नहीं है कोई कि मत्डी नहीं है तो फिर मुझे बताने के लिए बैठे हो या कारवाई करोगे आप भी करोगे कारवाई मैं थोड़ ना करूंगा राना जी आपके कहने का भाव यह है कि इन्हों ने बता दिया कि यह एक तो अवैद बना है दूसरा आप अपने का कि 17 मेरी आटिया जो मैंने लगाई और चीम विंडो लगाई उसमें इन्हों ने यह मान लिया कि ना तो इनके पास कि यह ना इनके पास फायर का नोसी है ना इनके पास ट्रेड लाइसेंस है मतलब कहने का जो भी संबंदित एक भवन को बनाने के लिए यह एक मौल को बनाने के लिए पर मीशल सब्सक्राइब वो इनके पास बिल्कुल नहीं है तुसी जरूर कारवई कराओ जनाब सट दे असी ता चौने याभी तुसी तो अड़े को पत्तर कार पेज़ दिया उसनों अपनी प्रती किर्या दियो जी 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 ठीक है ना सर बिल्कुल ठीक कह रहे जनाब तुसी अच्छी काल कह रहे ह जगी जी पता चकर की है तो अड़ी प्रती किर्या जीड़ी है ओ यहाणी बहुत जुरूरी है सर तुसी जरूर आओ अपने बंदेनों पे जो मेरा पूरा इंटर्व्यू लेके जाओ जनाब मैं बिल्कुल तुसी दुसों सर कदो देखो मीडिया दे काम है तो अड़ा पाख लेना सर जरूर आओ जी सदका आओ सड़ा इंटर्व्यू लेके जाओ साधी प्रक्रिया लो बिल्कुल जैलस जेड़े लोगने हो बड़ा कुछ बोल तें जिस बिल्कुल पॉइंट ते आ मगर तुसी साथा पक्स जुरूर लो अपना अदमी पे जो जड़ा मेरा इंटर्व्यू लेके जाए मेरी तुसी सवाल करो मैं हर गाल दा जवाब दांगा आपनो बोलो सार कदो कदो पे जी असी अपने पत्तरकार नो सर्ब जो सिंग जगी जी दे कैन दे मुताबक के मंडे नो मेरे नार संपर करना फिर तुसी जरूर आ जाना लेकिन एवन पंजाबी चैनल ने उना दे कैन दे मुताबक के मंडे नो फिर सर्ब जो सिंग जगी जी दे नार संपर करन दी बार बार कोशिश कीती गई पर उना पम्देनार संपारक नहीं हूपाया और यही कारण है कि जब एवन पंजाबी की टीम जाती है तभी एक एमरा से दुम-दबा कर भागते हैं और इसी से जुड़ा एक और मेरा प्रशन निकल कर आता है कि क्या ऐसक्या कारण है आपने जैसा कि आपने कहा कि आपने लगा करकेs ये मिंड東 लगा करके आपने जवाब प्रकिंट किया और इन्हों यह ठाब ने चाहर डिस्पोस कर दिये और बात यह है कि अला अधिकारी सवालों से बच्चते क्यों है आपने कारवाई भी तो करोगे आठीए के जवाब दे दिया आपने तो आपने कारवाई क्यों नहीं की तो क्या आपको समझ आया कि क्या ऐसा तो नहीं है कि हरदीब सिंग जग्गी उनके सपूतर सरफ जोट सिंग जग्गी उन्होंने कही न कहीं अधि मैंने जो दिया है इनको तरखास दिया है कि यह कौन सी तारिक को दिया अपने यह मैं तो गयारा को दिया जी और उसके बाद कि मेरे साथ दिक्कत आ रही है आप इस पर कारवाई करो और यह पब्लिक पोटल पर कड़ा कागज राणा जी आपने इतनी आपने इतनी गहन जांच कर रहे हैं आटियाई के माध्यम से आपको कहीं वर्ष भी हो चुके हैं तो जो गिफ्ट की मैं बात कर रहा हूं तो क्या य कोई गिफ्ट तो नहीं पराप्त हुआ यह दुकानों के रूप में तो हमारे दर्शक भी यह जानना चाहते हैं मैं भी बहुत उत्सुक हूं यह जानने के लिए कि क्या यह गिफ्ट है बिल्कुल गिफ्ट है सर यह आप तभी कोई भी कमिशनर इस पर कारवाई नहीं करता करता नगरने कमिशनर करता डिव्ट कमिशनर हूँ नहीं करता और मुझे लिख्झत में दें कोई अब बात आती है आपने कलारे किंग्या करता चाहते हैं एक बार दर्शक बीजाना चाहते हैं एवन पंजाबी के कलार किन पर रोशनी डाले कलार्क इन एक्चल में है क्लार कि जो होटल है वो उसके अंदर कोई CLU कोई बिल्डिंग प्लान ने कुछ नहीं है उसका जी ना फायर की आधिकारी क्वे बोलते हैं अधिकारी तो कुछ बोलते ही ना अधिकारी तो अपना काम कि चुपचा बैड़ जाते हैं मूँ चुपा लेते हैंग प्यूंकि अब यह लगा लूग यह सरकार की रेमो करमी यह यह किसकी ゃे underground खौफ जो भी कह सकते हो आप उसी के रैमो करेंप पर चल रहा है या गिफ्ट दिये हुए है चलिए मेरा सवाल मेरा सवाल आगे अब सरफ एड़ोकेट सरफ जीट से है एड़ोकेट सरफ जीट जी मैं आप से यह जानना चाहता हूं कि अवैद निर्मान को लेकर के बीते कई दिनों से अंबाला शहर में जगा जगा पर नगर निगम के अधिकारियों दोवारा एंक्रोचमेट जिसे अवैद निर्मान कहा जाता है नजाय जतिकरमन कहा जाता है उसे हटाया जा रहा है तो क्या ऐसा कोई जैसा कि अभी अनूप राना जी ने बताया कि ना तो यह पर कारओई हु रही है तो जग्यी सेंटर पर क्या कारओई होने बनती नहीं देखिए सर मैंने टायम टू टायम अनूपर जी को जो डॉकुमेंट्स उनहोंने आटी यम अथिके माध्यOM से जग्यी सीटी सेंटर के समबंद में इक अथा कीए है उनपर टाइम टू टाइम मैंने advice दिया है इन्हें और इन सब को देखने के बाद ये तो बिलकुल patently clear है कि violations जो है gross है gross violations और ऐसा कोई legal bar या legal impediment नहीं है जो municipal corporation को या और authorities को इसके खिलाफ जगी city center के खिलाफ कोई demolition drive को चलाने से रोकता हो तो हाँ कोई legal bar ऐसा नहीं है और ये कारवाई अब तक हो जानी चाहिए थी ये क्यों नहीं हो रही यह गॉड नोस इसके पीछे अगर कुछ लगता है तो एक nexus ही लगता है और पैटरनेज लगती है नेकसेस की बात एड़ोकेट साहब आपने की सरभ जी जी ने की हर्याना परदेश में और राजनीती में जिनका नाम जो है अब किसी परीचे का मौताज नहीं रह गया आप ठीक समझ रहे हैं मैं बात कर रहा हूँ अनिल विज की जिनके पास ग्रह मंतराले हैं निकाई मंतर मंतराले हैं स्वास्ते मंतराले हैं और सबसे बड़ी विडंबना है कि जगी सिटी सेंटर जहां पर बना है वो उनका ग्रह विदान सबाक्षेत्र है तो अनू प्राणा जी आप इतने समय से आटी आई के माध्यम से सत्तरा की सत्रा आपने सीम विंडो लगा दी क्या एक ब आई-चारा बना करके रखते हैं ऐसा तो नहीं हो सकता कि हर्याना प्रदेश के ग्रह मंतरी की संग्यान में यह बात ना हो कि जगी सीटी सेंटर आवैद के ऊपर चर्चा चल रही है और खबर चल रही है तो क्या आप उनके पास जाकर के कभी किसी तरह की आपके नहीं लग को भी गई है 20 मई को भी गई है दरखास से उनके पास लेकिन मेरे को लगता है तो देखो दमदार मंत्री यह लेकिन यहां जाके दमदार ही पता नहीं क्यों दमदार के तो लेकिन क्या कारण है कि जगी सीडी सेंटर से संबंदी तबी तक उनकी कोई प्रतिक्रिया नहीं आई देखो दबाव तो लेंज सकता मंत्री जी लेकिन इस मामले में क्यों दब रहा है यह मेरे को पता नहीं है क्या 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 मजबूरी हो सकती है रोज विधान सभा जाते हैं रोज चंडी गड़ जाते हैं उसी क्या कैसे निकलते हैं जिसकी बात हम कर रहे हैं जगी सीडी सेंटर की जो कि एक इल्लीगल एंपायर का नाम देंगा ठीक है जी लेकिन उस पर कोई कारवाई नहीं मेरा सवाल एड़ोकेट सरफ जी जी आपके आपसे है बीते कुछ द है दस है मानव चोंग के पास सबजी मंडी है वहां पर एंक्रोच्मेंट पर पीला पंजा जो है वो चल रहा है यहां इतना फुलिंदा जो है अनू प्रणा ने धाई वर्षों से आटी आई के माध्यम से जानकारी इकठी की है और इस सभी जानकारी ये बता रही है कि वाक कि सभी के ऊपर पीला पंजा चल रहा है और जो अवैद है उस पर नगर निगम के अधिकारी जाने से भी गुरेज करते हैं किशेर मैने टाइम टू टाइम अनू प्राना जी को जो उन्होंने इंफरमेशन जगी सिटी से रिलेटट इंफरमेशन अकqu Анपिलेक में 自वार्फ् क के वाफीडिक में उन सब को देखने के बाद यह तो एं बिल流ु पेटर ली क्लियर है कि यो वाइलेशन 2 है क्सुरे शि और ऐसी कोई legal impediment जो है municipal corporation के सामने नहीं है जो उन्हें इसको demolish करने से या इसके खिलाफ और भी कोई suitable जो कारवाई बनती है उसको करने से रोकता हो अब क्या है जो जो bureaucracy को और जो concern ministry है उसको कारवाई करने से रोकता है वो तो जो लगता है वो यही है कि या तो patronage है कहीं से कुछ political या कोई bureaucratic या फिर कोई ना कोई next मतलब कहने का मतलब है कि कहीं ना कहीं आपसी सांड गांड तो है political बात की आपने मेरा सवाल अब एक और निकल कर आ गया यहां से मैं बात कर रहा हूँ अनू प्रणा जी आपसे मेरा यह सवाल आपसे सीधे तोर पर हम सब लोग जानते है हर्याना वासी भी जानते मेरे दर् सब्यक्राइन से मैं कोँगा कि बुलाया जाता है अले अले अलें मद फीर मंतराले है मां सवास्ति मंत्रा देंर हो रखा है तो अनू प्राणाजी क्या आपने इतने अटिया लगाई इतना आप धाई साल से लगबग दो ड़ाई साल से इतनी मेनत कर रहे हैं तो क्या अनिल विज के संग्यान में यह कभी बात नहीं लाया सब आट को बीस को बीस मईं अब कारवाई करनी है अब क्या पड़ने वाला मंत्री नहीं अपना पड़ने वाले की बात आपने की आपको याद होगा चाहे शुशान सिंग राजपूत की बात हो चाहे गंगना रुनावत की बात हो कई मुद्दे होते हैं अनिल विज का सबसे पहले टूइट आता है वही कह रहा हूं कि यह उनिक ग्री जिले में यह अवैद खड़ा जी और रोज इनका चंडिगर आना जाना होता है जी शेक्ट्रेट में जाते हैं विधान सवा में जाते हैं निकलना भी होता है और राना जी यह बात कहना चाहेंगे देखे आप एक अ अ्ट्या एक्टिविस्त हैं बात यह भी निकल कर आती है क्योंकि भार बार इन सवालों के उपर यह आता है कि अभी मैंने बात टाठीपूर के तार भी क्या जगी सिटी सेंटर से जुड़ते हैं क्योंकि टीका राम गोतम जिस समय नैब तसीलदार थे आज उनके सपूत्र जैसा कि आपने अभी कहा नैब तसीलदार अभिनाव गोतम है तो क्या वहां कोई ना कोई सांड़ गाट निकल रहे हैं ऐसा करके अभिनाव गोतम जी बैठके जी तो कहां देंगे कागल जी तो कहीं भी सकता है इन्वेस्टिंग मैट रही है यह मैंने दरखास 20 मई की दे रखी है डीजी साब को इसकी विजे कि आपके कागल फटे हुए दस्तावे सब फटे हुए हैं कौन से दस्तावेश फटे हु ही है 2020 से आपको अनू प्रणा जी एक कैसे लिखित तोर पर यह बताया गया कि यह इसका आपको आपके पास दस्तावेश है कि फील्ड बुक फटी हुए है जो पटवारी के पास होती है तो वह केवल दस पेज और उन दस बेजों के बाद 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 का वह दस पेजों में सब्सक्राइब करें और जो यह आप मेरा आरोप है बाकी तो इन्वेस्टिकेशन का मैट रहा है एफायर दर्ज होगी तभी तो पता लगेगा ना आप क्या चाहते हैं कि एफायर संबंदी दधिकारियों पर दर जो नहीं है जो मौजूदा है तो यह जो पटवारी के पास प्रजारे दार्स फील्ड बूक है इसका कही ना कहीं लिंक जो है नैशेलदार से होता है बिल्कुल होता है सर पटवारी की रेपोर्टिंग की ने अramतिंवहे कहीं na कहीं यह तार जुड हुए जो फाटी हुए है और फिल्ड बूक के जो पन्ने हैं वो हिंदी में लिखे गए गया एउसके बाद भी उर्दू चल रही है घ्याहर में पनने से फिर उर्दू आ जाती है ऌर पहले पनने से जो एक से दस रही यह से पहले का वह भी उर्दू में है तो क्या इसके ऊपर किसी इन्वेस्टिकेशन कोन करेगा और कोन सा डिपार्टमेंट कर सकता है और किसके अधिकार क्षेतर में अगर पेजी ऐसे चेंज हुए है तो कोई ना कोई ओफिस ओडर होना चाहिए कि हाँ पील्ड बुक जो है वो फट गई थी उसको रिस्टोर किया गया है दुबारा ठीक है एक ओफिस ओडर अगर फिल्ड बुक किसी तरह से दस पेज उसके फट गए थे तो इस मैटर शुड़ है बिन ब्राट तो दे नौलेज ओफ कंसर्ड तैसीलदार बाइदी पटवारी कंसर्ड उसके ऊपर तैसीलदार उस जो रिपोर्ट पटवारी करता है उसके ऊपर बुक की ओडर कोई ओफिस ओडर पास किया होगा वह ओडर जो होना जरूरी है जिससे की वह तीन पेज रिप्लेस हुए अगर फटी थी तो दस पेज की बात करने हैं अगर वह फटी है और उनको दुबारा री स्टोर किया गया है तो वह एक कंसर्ड ओफिस ओडर होना ये जो फील्ड बुक का जो मैटर है ये इससे संबंदित आपने निकाई मंतरी को मेल पर बताया बीस मईश से गई ये दरखास्ते चलते चलते आप परदेश के मुख्य मंतरी देश के परदान मंतरी से इस संबंद में कुछ कहना चाहेंगे मेरा तो हाथ जोड़के निवेदन है कि जब एक आम आदमी बनाने लगता है तो ये रोडे अटका देते हैं इतने दिवारे खड़ी कर देते हैं और ये इतना बड़ा एंपायर खड़ा हो गया इसको रोकने कोई भी नहीं किया एक आम आदमी की मजबूरी समझो मेरा हाथ ज ट्रांस्पेरेंट है और बीजेपी गवर्मेंट ये कहती है कि हम ट्रांस्पेरेंट गवर्मेंट देने के लिए जो है वचन बद है आर्याना की जंता को तो तो शूट शूट एन एक्जेंपल बाइटेकिंग एप्रोप्रेट एक्शन अगेंस दिस इलेगल का पानी से चल रहा होगा ना सीवरेज के बिडूख चल रहा होगा तो इससे संबन्दीत भी हमारे पास सब अगर हम उनकी प्रतिक्रिया लें या अपने स्टूडियों में बुला करके डिबेट करें कि आप उस डिबेट में शिर्कत करेंगे आप आएंगे मैं स्वागत करता हूजी उनका कोई सुने तो सही आगे कोई चाहे नगर निगम वाले हैं चाहे तैसील आए चाहे बिजली वाले आए भाई लोग सुनो सही अपने कागस तो देख लो शाहे तुम्हें ही नीचे वाले में दिखाए हो कागस चाहे जग्गी साहब घुदो हमारा प्रयास रहेगा चाहे अंबाला शहर के कमिशनर हो पर्थ गुपता चाहे एक्सियन साहब हो रमन जी चाहे बिल्डिंग इंस्पेक्टर हो भीम सिंग चाहे यो साहब हो और जिनोंने हाल ही में कारेबार संभाला है और चाहे अंबाला शहर की नई बनी मेर शक्तिरान शर्मा हूँ हम कोशिश करेंगे और यह हमारा प्रयास जारी भी है जिन जिन अधिकारियों का इस अवैद निर्माण में साथ गांठ है उन पर से भी परदा एवन पंजाबी बहुत जल्द उठा कर रहेगा और साथ ही एक बार मैं भी चलते चलते सोरन जीत सिंग बावा यह अपने सभी दर्शकों को और उन सभी अधिकारियों को निमंतरन देना चाहूंगा अगर आप अपना पक्ष रखना चाहते हैं तो आप एवन पंजाबी के स्टूडियों में आ करके इस डिबेट का हिस्सा बन सकते हैं लेकिन मैं एक बार फिर कहना चाहूंगा कि बहुत जल्द उन सभी व्रश्ट अधिकारियों के मुख से परदा उठाने का काम एवन पंजाबी बहुत जल्द करेगा देखते रहें एवन पंजाबी तब तक के लिए नमस्कार जय हिंद जय भारत मैं अपने ए मोड्या थे गोड्या तो बहुत दुखी सी मेरे लगी ता तुरना फिरना भी एना उखो ऐसी मैं दास में दे सकता पर जातो मैंनू फी रिलिफ मेरे है टाई तिन में ने इस्ते माल करन तो बाद गोड्य वी होके मोड्य वी होके जी तुसी भी किसे इस तरह बिमारी तो परिशान हो ते बेस बेस चिजिक हो कि इस तो इस्ते माल करो सिर्फ टाई तिन में ने एक सो पच्ची बिमारियां तक ने इलाज कर सकते हैं फी रिलिफ हमेशा याद रखो बस कुस दिना तो मैंनू बालां दी बड़ी समस्या सी मेरे बाल चड़ने शुरू हो ते मेरे बाल जड़े गंजपन पहना शुरू हो गया सी ओ द्वारा आन लागे तो मैंनू तो बड़ा फैदा दिता है इसने ये तो अनू भी किसे इस तरह दी ब्रॉब्लम दा सी सामना कर रहे हूं ता ये तेल लाना पुलो कितना किती असी इपने बालां करके शरम फील कर हैं किती सोसाइटीज बैठें कि कोई मजाक ना कर रहा है पर थैंक्स टू फ्री लीव जिनने मेरा एक कॉंफिडेंस बेल्ट किता जिनने लगा नाल मैं मार्केट शुन बड़ा ही कॉंफिडेंट हां और इधना मैंनू बड़ा फैदा होया तो मैंनू सर्वैकल दी भी दि यूज करो ते मैं प्रैक्टिकल यूज कर रहा है